हेलो व्रेंट्स कैसे आप सब लोग दोस्तों है विशाला सब को स्वागत करता हूँ आप ये चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होंगी पसंद आ रही हो तो चैनल दो सब्सक्राइब कर लीजेगा और बैल आइकन को दबाना ना भूलने ताकि आपको ह हुमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाये करें जब भी हमको नहीं वीडियो बनाएं करें तो दोस्तों आज की जो एप है बहुत अमेजिंग है आज की लिंक में आपको वीडियो के नीचे दिस्क्रिप्शन में प्रोवाइट करा दूंगा वहां से जाके आप इसे इसे और यूस कर पएंगे ऊड़े दूस्तो तो आज क्या है तो वैसे जनरली देखा जाएं तो बहुत सारे लोग बताते हैं कि चारजिंग करने का कुछ वासतरीके नहीं है लेकिन यह आपको बताई कि चारजिंग किस तरीकर से कर सकता है दोस्तु यह आप उतको पूरी तरीक क्विए लगाना है और यहां start पे click कर देना है ओके दोस्तों यह सारी performance बताईगी आपके mobile की जैसे detect brightness इसे boost पे click करेंगे तो अपने हिसाब से adjust कर लेगी ओके दोस्तों और detect system sync detect fast charging shortcut तो यह सारी तरीके आपको boost करने है इस तरीके से boost पे आप click करेंगे ओके दोस्तों बूस्त पे click करने करा है brightness level है वह आप adjust कर सकते हैं देन दोस्तों backend पे आ जाते हैं दुबारा एप पे आ जाते हैं detect GPS GPS पे जाके इसे आप थोड़ा adjust कर सकते हैं ओके दोस्तों इसके अलावा detect Bluetooth Bluetooth में जाके आप इसे बंद कर सकते हैं क्योंकि यह भी एक तरीके से charging को रोगने में बहुत ज्यादा वो करता है problem create करता है ओके दोस्तों इसके अलावा detect system sync इस पे जाके सबसे बड़ी चीज होती है यह सब sync data को आपको थोड़ी दिर के लिए बंद कर देना है ओके दोस्तों इससे ग्या होगा इससे आपकी charging बहुत ज्यादा फास्ट हो जाएगी तो यह एप है पूरी तरीके से calculate करके बताएगी कि आपको क्या करना है और क्या नहीं जिससे आपकी charging फास्ट हो सके तो इस अपकी लिंक में आपको वीडियो के जिछे description में provide करा दोंगा वहाँ से जाके आप इसे use कर सकते हैं उमीद है दुस्तों इस वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आई हो तो लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और लाइकन को तबाना ना पूले मिलेंगे next वीडियो में तब तक के लिए बाए द तो